हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि हम इलेक्ट्रॉनिक की सीरीज़ चला रहे हैं, उस इलेक्ट्रॉनिक की सीरीज़ में हमने कल सिर्फ डायोड के ऊपर डिस्कशन किया था। हमने थोड़ा बहुत उसको एग्जांपल देख एग्जांपल के थ्रू समझाया था और डायोड का दैनिक जीवन में क्या उपयोग है और इलेक्ट्रॉनिक से अगर आप हैं, इलेक्ट्रॉनिक के फील्ड से हैं, तो आपको डायोड को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि डायोड हर किसी इंस्ट्रूमेंट में लगा होता है और इनफैक्ट जिन इंस्ट्रूमेंट में डायोड का यूज़ नहीं होता उनके फूटने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो स्टूडेंट के हिसाब से आपको डायोड के बारे में जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। कल हमने डिस्कस किया था। अब हम उस डायोड के साथ साथ हमने समझा था कि डायोड कितने प्रकार के होते हैं, क्या डायोड में ऐसी चीज़ें भी हैं जो आपके घरेलू जीवन में उपयोग हो रही हैं, आपके आसपास यूज हो रही हैं। और उसके साथ ही आज हम समझते हैं कि ragister kya hai, रजिस्टर यानी कि ragistence kya hai और ragistence का काम क्या होता है इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में या किसी भी बोर्ड को बनाने में ragistence का काम क्या होता है। तो आज का विषय हमारा है, जैसे प्रीवियस विषय को भी हम साथ साथ डिस्कस करेंगे, क्योंकि अब हम आज एक छोटा सा प्रोजेक्ट बनाएंगे बैटरी के थ्रू। उस पर हम देखेंगे ragistence का एक्चुअली किस जगह यूज करते हैं और ragistence का उपयोग करने से क्या कुछ फ़ायदे हैं या नुकसान है। तो सबसे पहले हम यहाँ लिख लेते हैं रजिस्टर। रजिस्टर बेसिकली रजिस्टर एक नाउन है, यानी कि संज्ञा है, जिसका मतलब है प्रतिरोध। प्रतिरोध, और यहीं से शब्द और ज़्यादा अगर लॉन्ग करें तो ragistence बन जाता है। यहीं से ragistence, ragistence यानी कि अब यही नाउन आगे चल के प्रोनाउन कहलाने लगा और यहाँ से इसको ragistence प्रतिरोधक क्षमता बन गई। तो ये प्रतिरोधक क्षमता, जैसा कि आपके बॉडीज़ में भी एंटीबॉडी बनते हैं जो आपको प्रतिरक्षा के रूप में काम करते हैं। जब भी आप किसी तरीके का पॉइजन या छोटे मोटे जीवाणु कीटाणु आपके अंदर जाते हैं तो आपके अंदर एंटीबॉडी होते हैं जो आपको बचा सकते हैं। ठीक उसी प्रकार इलेक्ट्रॉनिक में ragistence का हम यूज करते हैं प्रतिरोध के रूप में, यानी कि जब हम किसी बड़े करंट के फ्लो को किसी छोटे इंस्ट्रूमेंट को चलाने के लिए लगाते हैं तो वहाँ पर करंट को हम हाथ से तो रोक नहीं सकते या और किसी इंस्ट्रूमेंट को नहीं रोक सकते, लेकिन उस करंट को रोकने के लिए कंसाइज कर कम कर आगे अपने इंस्ट्रूमेंट के लिए उपयोगी करंट लेने के लिए रजिस्टर का यूज करते हैं, जिसे हम ragistence कहते हैं। अब ragistence को समझने के लिए सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा किसी एक छोटे से सर्किट डायग्राम को। ragistence का मतलब होता है प्रतिरोध। जब हम किसी बड़े वोल्टेज को कंसाइज करके छोटे रास्ते से निकालना चाहते हैं, वहाँ पर हम यूज करते हैं ragistence. अब हम साथ साथ एक छोटा सा सर्किट डायग्राम ड्रॉ करेंगे जिसके थ्रू हम समझेंगे कि ragistence को कैलकुलेट कैसे करते हैं। जैसे आपको घरों में एलईडी जलानी हुई तो उस एलईडी को जलाने के लिए आप डायरेक्ट तो तो ragistence के लिए हम छोटा सा सर्किट ड्रॉ करते हैं, वहाँ से समझते हैं कि एक्चुअल ragistence का यूज क्या है और कैसे इसको यूज करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक एलईडी बल्ब लगा लेते हैं। ये हमारा सपोज that LED bulb लग गया और यहाँ से एक बाहर निकाले, एक यहाँ से बाहर निकाले और हमने यहाँ पर छोटा सा एक बैटरी लगा दिया। इस बैटरी पर हमने दो प्लस माइनस कैथोड और एनोड लगा दिए। बेसिकली एनोड में और कैथोड में आपको कन्फ्यूजन रहती होगी। जो आपका एनोड होता है इसे हम प्लस कहते हैं, लेकिन जब पढ़ने पर एनोड जैसा प्रोनाउंसिएशन देता है हमें लगता है ये नेगेटिव है। और कैथोड इसको हम माइनस कहते हैं। अब आपके आशा करता हूँ कि सारे डाउट दूर हो गए होंगे। अब इस बैटरी से हम इस एलईडी को जलाएंगे। सपोज ये एलईडी का साइज़ है तीन एम एम। अब आपको एलईडी जलाने के लिए एलईडी का टॉलरेंस और जो वोल्टेज ड्रेन है वो समझना बहुत ज़रूरी है। जनरली तीन एम एम की एलईडीज़ में एक पॉइंट पचहत्तर मिली एम्पियर का वोल्टेज ड्रॉपेज होता है। इस वोल्टेज ड्रॉपेज को डाटा शीट में आप अच्छे से पढ़ सकते हैं और उसके बाद में अप्लाई कर सकते हैं। सपोज that हमने ये एक एलईडी जलाने के लिए यहाँ पर एलईडी रखी हुई है। अब ये एलईडी हम सीधा यहाँ पर हमारे पास 12 वोल्ट की या 9 वोल्ट की बैटरी है। इस बैटरी से जलाने के लिए अगर आप इस एलईडी को जलाने के लिए सीधे कनेक्ट करते हैं, इसको सप्लाई देते हैं, तो ये आपकी बैटरी से एलईडी जल सकती है लेकिन फूक जाएगी। अगर इसको फूके बगैर कंसिस्टेंटी में और रिलायबिलिटी के साथ पूरे समय तक जलाना है, अपने सर्किट में यूज करना है, तो हमें यहाँ पर इस वोल्टेज को कंसाइज करना है। जैसा कि मैंने पहले बताया था, रेजिस्टेंस का यूज ही एक बड़े वोल्टेज के अमाउंट को कम करना और उसे अपने सर्किट में यूज करने के लिए रेजिस्टेंस का यूज करते हैं। तो रेजिस्टेंस बेसिकली हम यहाँ 9 वोल्ट की बैटरी से तीन एम एम की जो एलईडी जला रहे हैं, जिसका वोल्टेज ड्रेन है एक पॉइंट पचहत्तर मिली एम्पियर, इतना वोल्टेज उसका ड्रेन है, इतना वोल्ट में है, सॉरी ये वोल्ट में है, और यहाँ पर हमारे पास 9 वोल्ट की बैटरी है। तो कैसे ये संभव है? या तो आपके दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि ऐसी हम चार पांच एलईडियाँ इसके साथ सीरीज में लगा दें तो वोल्टेज ड्रेन कम हो जाएगा। तो ऐसे नहीं होता, हम यहाँ रेजिस्टेंस का यूज करे बगैर नहीं कर सकते। या तो हमें एलईडी की संख्या बढ़ानी पड़ेगी, और एलईडी की संख्या बढ़ाते हैं तब भी आपको रेजिस्टेंस की वैल्यू कैलकुलेट करना आना चाहिए। सबसे पहले हमने यहाँ पर ये हमारा माइनस टर्मिनल है और ये प्लस है। अब ये प्लस वाले टर्मिनल से हमने यहाँ पर एक रेजिस्टेंस को लगाया, सपोज that ये रेजिस्टेंस लगा दी और ये माइनस वाला सर्किट हमने माइनस वाले तार से जोड़ दिया। अब हमारी ये एलईडी आसानी से जल गई। अब सवाल ये उठता है कि 12 वोल्ट की बैटरी से अभी आपने मना करा था कि डायरेक्ट चलाने से एलईडी फूक जाएगी, जलेगी लेकिन फूक जाएगी कुछ समय के बाद। तो यहाँ पर ये कितने ओम की रेजिस्टेंस यहाँ पर लगी है वो कैसे डिफाइन करेंगे? तो इसके लिए सबसे पहले मैंने बताया था आपको उस एलईडी या पार्ट की डाटा शीट आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद में एक फार्मूला होता है, जिस फॉर्मूले को हम कह सकते हैं resistance equal to voltage drain, voltage source, जिस जगह से वोल्टेज मिल रहा है, माइनस वोल्टेज एलईडी, जिस वोल्टेज पे एलईडी जलती है या ब्लिंक करती है उसके डाटा शीट में दिया होता है, वो उसको माइनस कर देंगे और यहाँ पर एम्पियर में वोल्टेज रखेंगे, जो कि इस एलईडी का वोल्टेज ड्रॉपेज आपका यहाँ पर एक पॉइंट पचहत्तर वोल्ट है। तो हम यहाँ को इसको राउंड फिगर करके दो वोल्ट कर लेते हैं, इससे आपको समझ में आसानी से आएगी।
दो वोल्ट हमने कर लिया। अब इसका जो एम्पियर जनरली तीन एम एम की एलईडी, उसका 20 मिली एम्पियर वोल्टेज से ही वो ब्लिंक कर जाती है, मिली एम्पियर। इससे ज़्यादा भी कर सकती है, लेकिन जो सोर्स ऑफ वोल्टेज कम से कम एम्पियर में है वो 20 मिली एम्पियर है। अगर आप इतना करंट देंगे तो किसी भी एलईडी को अचानक तो वो ख़राब नहीं करेगी, ब्लिंक कर देगी, लेकिन वो कंसिस्टेंसी लगातार देगी, जलेगी या नहीं जलेगी ये डिपेंड नहीं करता। तो हम सिर्फ यहाँ अपना फॉर्मूला कैलकुलेट करने के लिए एक छोटा सा फॉर्मूला ड्रॉ करें, जैसे रेजिस्टेंस कौन सी लगेगी वो is equal to में लिखा, और वोल्टेज सोर्स जो बैटरी लगाई है वो कितने वोल्ट की है, और उस एलईडी का वोल्टेज ड्रेन कितना है जितने पे वो ब्लिंक करती है वो यहाँ रखेंगे, और ये जनरली 20 मिली एम्पियर पर चलती है तो हम यहाँ पर रख लेते हैं। सबसे पहले हमने 9 वोल्ट की बैटरी ली सपोज that, और 2 वोल्ट बैटरी का ड्रेन है, और 20 मिली एम्पियर आपका जो एलईडी का वो है टॉलरेंस है या जिस पे जलती है मैक्सिमम, यहाँ से स्टार्ट होता है। अब हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई भी करना है थाउजेंड का, क्यों? यहाँ पर वोल्ट में जो वोल्टेज दिखाई दे रहा है यहाँ पर मिली एम्पियर में है, तो मिली एम्पियर में बदलने के लिए हमें 1000 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब हम यहाँ से इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, नाइन माइनस टू सेवन आ गया, अपॉन में ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाई थाउजेंड यानी कि एक हज़ार। अब यहाँ से हम एक जीरो से एक जीरो हटा देते हैं, ये हमारा सात सौ बटे दो आया। अब हम इसको फिर से डिवाइड करते हैं, दो तिया छः और दो पंचे दस, यानी कि तीन सौ पचास आया। अब ये तीन सौ पचास जो वैल्यू आई है आपकी, ये वैल्यू निकल आई रेजिस्टेंस की। अब यहाँ पर ये ओम में निकली है, ये वैल्यू ओम में निकली है। अब इस रेजिस्टेंस के राउंड फिगर कोई रेजिस्टेंस आती है क्या मार्केट में, या आपने यूज करी है कभी प्रोजेक्ट में देखा है, तो 350 की रेजिस्टेंस नहीं आती, लेकिन इससे छोटी या इससे ऊपर भी चल सकती है। अगर आप इससे छोटी यूज़ करेंगे तो बेटर ब्लिंक होगी, उसमें ब्लिंकिंग अच्छी होगी, लाइट अच्छे से ग्लो करेगी। तो इसका अल्टरनेट एक रेजिस्टेंस आता है जिसे 330 ओम बोलते हैं, 330 ओम बोलते हैं। इसको आप लगा देंगे तो एलईडी ये ब्लिंक कर देगी। यहाँ से हमने इस रेजिस्टेंस की वैल्यू फाउंड आउट की, यहाँ 330 ओम की रेजिस्टेंस लगी हुई है। अगर हमारा सर्किट 9 वोल्ट की बैटरी से ऑपरेट हो रहा है और वहाँ पर तीन एम एम की एलईडी लगी है, तो हमने इस सारे इंटायर डिस्कशन से समझा कि एलईडी में कितना वोल्टेज हमें ड्रेन देना है, कितना सोर्स देना है और किस तरीके से हम रेजिस्टेंस कैलकुलेट करते हैं। और थोड़ा अब अगर हम इसी सर्किट में इसको थोड़ा दोबारा से एक्सप्लेन कर देते हैं। इसी सर्किट में अगर ये बैटरी यहाँ पर थी, ये प्लस हो गया हमारा, ये माइनस हो गया, और हमने यहाँ पर एक रेजिस्टेंस को यूज किया था, इसके बाद में हमने यहाँ पर एलईडी लगाई थी।
अब इस रेजिस्टेंस को हमने सीधे यहाँ एक रेजिस्टेंस लगाकर एलईडी में जोड़ दिया। सपोज दैट हम इसी को यहाँ पर एक चार्जिंग सर्किट लगा लें। प्रीवियस वीडियो को मैं कुछ हिंट दे रहा हूँ जिससे आप समझ सकते हैं। यहाँ पर हमने एक चार्जर लगाया और इस बैटरी को चार्ज करने के लिए हमने दो वायर निकाले। सपोज दैट यहाँ से ये प्लस को जा रहा है और ये माइनस को जा रहा है। अब जब करंट यहाँ से आपको लगातार दे रहे हैं, आप आज घर में हैं, कल आप नहीं हैं, कल आप ऑफिस में हैं, परसों नहीं है, और आपका करंट लगातार आ रहा है, इसमें बैटरी चार्ज हो रही है, तो इस करंट जब बैटरी में इसमें जा रहा है तो अभी तो ये चार्ज होती रहेगी, जब तक इसमें करंट जाएगा, एसी करंट जाएगा, वो चार्ज करती रहेगी। सपोज दैट एसी का सप्लाई यहाँ से बंद हो गया और रिवर्स वोल्टेज इधर को आने लगा, भाई कोई भरोसा नहीं है। इसके लिए हम इस वायर में यहाँ पर एक डायोड का यूज करते हैं। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में देखा, डायोड का यूज करते हैं, जो ऐसी सिलेंडर नुमा आकृति होती है जिसमें एक रिंग डला होता है और दोनों ऐसे बाहर निकले होते हैं। इस डायोड का हम यूज यहाँ कर सकते हैं। डायोड बेसिकली करता क्या है, ब्रीफली बता देता हूँ कि डायोड का ये कोना कैथोड होता है और ये एनोड होता है, यानी कि ये प्लस होता है, ये माइनस होता है। डायोड की जो नेचर होता है वो डायोड एक तरफ से करंट लेता है और दूसरी तरफ पास करता है और उधर से रिवर्स करंट को रोक लेता है। तो प्रीवियस वीडियोस में जो हमने डायोड को डिस्कस किया था, वहाँ पर फोटो इलेक्ट्रिक डायोड था और जो आपका एक सूर्य वाला डायोड था जो हमने डिस्कस किया था, और वो वहाँ पर डायोड बेसिकली थर्मल होते हैं, उनके अंदर ऐसा मटेरियल इंजेक्ट करा जाता है तो वो हीट से उस प्लेट को अंदर की गर्म कर देते हैं और आगे करंट पास कर देते हैं। तो इस तरीके के इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट के डिस्कशन के लिए, नॉलेज के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें और पिछले वाले वीडियो में क्या कुछ आपको सीखने को मिला कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, ताकि उसे मैं अगले वीडियो में मेंशन कर दूँ। इस तरह की वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल पर जुड़े रहें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। Thank you.